बिहार मिनिस्टर खुर्शीद एहमद is the new target of the fringe after he chanted जैश्री राम in the Bihar Assembly. कि वह स्वाल हुँआ कोई खुदा कहता है कोई राम कहता है एक सकती है जो software को चला रहा है कि मैं कौन हूं? हम कितने एंडों वाले हैं? हमारा इंडों इतना कंजूल नहीं है कि मै जैशीर राम is read तो मैं जो है हमारा धर्म बदल गया, मेरा जात बदल गया, हमारी इमान इतनी कम्लोड ही है, इस्लाम धर्म से निकाल दिया गया, ये निकालने वाला रहा सवाल सबसे पहले अपने दिल में क्या, हमारे दिल में क्या है, ये मैं जानता हूँ और उपर वाला जिसने जो है ये पूर्सी डालम कौन है वाकई वह किस इसे आता है हम काम से अपना जाने जाते हैं केवल हम इसलाम के जो मुसलमान के घर में हमारी पैदाइस हो गई तो हम मुसलमान नहीं हो गए या हिंदू के घर में हमारा जनम हो गया हिंदू नहीं हो गए सबसे पहले हम इंसान हैं और इस विवार के लिए और कायनात के लिए उसके तरक की किकास के लिए राज्य की देश की भलाई के लिए आपसी सोहार्ध बनाए रखने के लिए मुझे जय सिरी राम अगर कहना पड़ेगा तो उससे आज भी कल भी नहीं पीछे हटा था आज भी नहीं हटूंगा कभी नहीं हटूंगा उस फत्वे में कुछ नहीं है बहुत आसान सी बात है कि हमने जो अख़बार में पढ़ा और वाइट शोपर जो बयान सुना देखा हमने तो उस अंदाज में मेरा जमीर मुझे को मलामत किया कि ऐसे आदमी का लोटिस लेना चाहिए सवा अख़बार में जो बयान उनका आया कि फलाँ साहब ने एसमबली में जैशरी राम का नारा लगाया उसके बाद वो कहते हैं कि मैं रहीम की भी पूजा करता हूँ और राम की भी पूजा करता हूँ तो ये दो जुमला ऐसा खतरनाक है कि मैं रहीम की पूजा करता हूँ और राम की पूजा करता हूँ तो ये जो है ये इसलाम इसको बरदाश नहीं करता है जो ऐसा कहे और करे आज इसको ऐसा नजरिया हो किसी मुसल्मान का दूसरे का हो सकता हम को से बहुत नहीं लेकिन किसी मुसलमान का अगर ये नजरिया होगा तो वो इसलाम से निकल जाता है अजब वो इसलाम से निकल जाएगा तो उसकी बीवी ने कहा से शादी से खतम हो जाएगी बस इतना ही कहा है हमने और तो कुछ नहीं कहा हमने